इधर से लिखे, यहाँ तक आ रहा है, यहाँ तक।
हाँ।
चलो, टॉपिक क्या था?
नागरिकता।
एक छोटी सी परिभाषा से शुरुआत करते हैं कि नागरिकता क्या है। ठीक, नागरिकता की परिभाषा देखो क्या है। किसी राजनीतिक समुदाय, एक शब्द क्या मिला?
राजनीतिक।
राजनीतिक समुदाय। किसी राजनीतिक समुदाय के, किसी राजनीतिक समुदाय के पूर्ण एवं, किसी राजनीतिक समुदाय की पूर्ण एवं समान सदस्यता, पूर्ण एवं समान सदस्यता ही क्या कहलाता है? नागरिकता। किसी राजनीतिक समुदाय की पूर्ण एवं समान सदस्यता क्या कहलाता है? नागरिकता। अब ये समझो कि राजनीतिक समुदाय क्या है। सही है। समुदाय का मतलब है कि आसपास का जो क्षेत्र है, यदि हम छोटे लेवल पे लेंगे तो ये भी हमारा एक क्या है, समुदाय है। लेकिन यहाँ पे हम बात कर रहे हैं राजनीतिक समुदाय की। राजनीतिक यानी कि यदि क प्रत्यय हटा दो तो ये क्या बन जाएगा? राजनीति। राजनीति का मतलब कि एक ऐसी नीति जिससे किसी क्षेत्र विशेष पे राज किया जाए। अरे बोलो सही है। राजनीति का देखो, यहाँ से देखो, यदि हम राजनीति से क प्रत्यय हटा दें तो ये क्या बन जाएगा?
राजनीति।
राजनीति। और आप लोगों को मैंने बता दिया है कि राजनीति क्या होता है, सही है ना। अब इसके शब्द को तोड़ो,
राजनीति।
राज और नीति,
नीति। योजना। राज्य।
सही है। राज का अर्थ यहाँ पे होगा गवर्न से, गवर्नेंस, शासन, समझ गए। किसी भी रूल को गवर्न करना यानी उसको एग्जीक्यूट करना, समझ गए। जैसे गवर्नमेंट बना है, गवर्नमेंट गवर्नमेंट क्या करता है? रूल को एग्जीक्यूट करता है, यानी कि देश पे शासन करता है। तो शासन को हम क्या बोलते हैं? गवर्नेंस। क्या बोलते हैं? गवर्नेंस। तो यहाँ पे राज का करने का मतलब भी क्या हो गया? शासन करना हो गया। और शासन करने का मतलब क्या हो गया? गवर्नेंस।
सही है? और नीति का अर्थ यहाँ पे क्या हो जाएगा? नीति का अनुवाद इंग्लिश में पॉलिसी, यानी ऐसी पॉलिसी जिसके द्वारा शासन किया जाए वो क्या कहलाता है? उसी को बनाने की जो सारी एक्टिविटी होती है वो क्या कहलाती है? राजनीति कहलाती है। अब इस राजनीति में हमने क प्रत्यय जोड़ दिया तो ये क्या बन गया? राजनीतिक। समझ गए? यानी कि एक और राजनीतिक समुदाय की बात कर रहे हैं तो एक ऐसा समुदाय, एक ऐसा समुदाय जहाँ तक किसी भी देश के सरकार की नीति लागू होती है। नहीं समझे? जैसे भारत की एक बाउंड्री है, सही है, भारत में लोग हैं, सही है, इस लोगों पे शासन करने के लिए सरकार है, तो सरकार की जो नीति होगी वो केवल भारत में लागू होगी कि पाकिस्तान में भी लागू होगी? भारत में लागू होगी। तो एक निश्चित क्षेत्र हो गया जहाँ के लिए सरकार नीति यानी पॉलिसी यानी योजनाएँ बनाएगी और वो उस योजना के द्वारा वो इस क्षेत्र पे शासन करेगी। समझ गए? यानी कि नीति के द्वारा वो क्या कर रहा है? राज कर रहा है। तो वो जो भी एक्टिविटी इसके लिए कर रहा है वो सारी एक्टिविटी क्या कहलाएगा? राजनीति। सही है? अब राजनीति में हमने क प्रत्यय जोड़ा तो ये क्या बन गया? राजनीतिक। और फिर राजनीतिक के साथ में क्या जोड़ दिया? समुदाय। तो राजनीतिक समुदाय का मतलब वह समुदाय जहाँ तक राजनीतिक क्रियाकलाप हो रहे हैं। ऐसे कई सारे समुदाय हैं, जैसे पाकिस्तान अलग है, इंडिया अलग है, जर्मनी अलग है, यूएसए अलग है। समझ गए? अब इस राजनीतिक समुदाय ने क्या बोला कि वह क्षेत्र जहाँ पे सरकार, जहाँ तक सरकार की नीति लागू होती है और जहाँ तक सरकार की नीति लागू होती है उसे आप या तो राज्य बोलते हो या तो अब वर्तमान में आप उसको क्या बोलते हैं? देश बोलते हैं। समझ गए? तो राज्य क्या है? एक राजनैतिक सीमा है। राज्य क्या है? अब जैसे देखो कि इस आ, एक भौगोलिक क्षेत्र समझने की कोशिश करना कि सरकार की जो नीति होगी एक विशेष समुदाय के लोगों पे लागू होगी और ये विशेष समुदाय के लोग किसी निश्चित क्षेत्र में रहेंगे। समझ गए? किसी निश्चित क्षेत्र में रहने वाले विशेष समुदाय के लोग, और उस विशेष समुदाय के लोगों के लिए नीति कौन बनाएगा? सरकार बनाएगी। और सरकार जो नीति लागू बनाएगी वो लागू किस पे करेगी? उस विशेष समुदाय के लोगों के लिए करेगी। और ये विशेष समुदाय के लोग रहते कहाँ पे हैं? एक निश्चित भूभाग में रहते हैं।
या तो लो-, ये लोग सरकार की नीति को फॉलो करेंगे, या तो उसमें कुछ गड़बड़ी रहेगी या कुछ त्रुटि रहेगी तो उसका विरोध करेंगे। इसका मतलब किसी न किसी रूप में वो स-, सरकार से अपना, अपनी सहमति या असहमति प्रकट कर सकते हैं। इसका मतलब ये लोग सरकार से जुड़े हुए हैं। अरे बोलो सही है। और ये सारी एक्टिविटीज जब मिलती है, ये जो सारे क्रियाकलाप होते हैं, तो इन्हीं को सम्मिलित रूप से हम क्या कहते हैं? राज्य। सही है। तो इसी राज्य पे सरकार की सारी नीति लागू होगी और इसी राज्य में रहने वाले लोगों का एक समुदाय होगा और सरकार जिस नीति को के सॉरी जिस नीति के द्वारा शासन करती है उसे हम क्या कहते हैं? राजनीति। और वो किस पे लागू करेगी? समुदाय विशेष पे। तो ये क्या कहलाएगा? राजनीतिक समुदाय। या अब इस राजनीतिक समुदाय में रहेगा कौन? लोग। राजनीतिक समुदाय की वैल्यू कब है? या ये समुदाय किससे बना? लोगों से। यानी यदि लोग नहीं रहेंगे तो इस क्षेत्र की कोई वैल्यू नहीं है। समझ गए? इसका मतलब राज्य की वैल्यू किससे बन रही है? यहाँ पे रहने वाले लोगों से। अब हमको ये मालूम होना चाहिए कि इस राजनीतिक समुदाय में कौन-कौन व्यक्ति इसका पूर्ण सदस्य है। समझ गए? अब छोटी सी चीज समझने की कोशिश करना। जैसे यहाँ पे जितने लोग हैं सबका परिवार है, सही है। आपकी जो छोटी से छोटी जरूरतें हैं वो कौन पूरा करता है? आपका परिवार पूरा करेगा, आपके मम्मी पापा पूरा करेंगे, सही है ना। अब यहीं पे एक अनाथ बच्चे को ले, ले, आ, ले लो आप, एक अनाथ बच्चे को ले लो, उसकी आवश्यकता कौन पूरा करे? उसको रोटी कपड़ा मकान कौन दे? कोई है देने वाला? अभी बस परिवार लेवल पे चलो, उसका कोई परिवार नहीं है तो उसकी आवश्यकता पूरी नहीं होती है। और आपका परिवार है तो आपकी आवश्यकता पूरी होती है। आपको मालूम है कि और आपका परिवार कैसे होगा, एक निश्चित क्षेत्र है आपका जिस पे आपका घर है, उस घर में रहने वाले लोग हैं और वही आपका परिवार है। और यदि आपका परिवार है और उस आप उस परिवार के सदस्य हैं तो आपकी आवश्यकता पूरी होगी, और यदि आपका आपका परिवार नहीं है तो आपकी आवश्यकता पूरी नहीं होगी। ऐसे ही देश में होता है, सरकार लोगों की आवश्यकता की पूर्ति करती है। हम लोग पढ़ चुके हैं कि सरकार हमारे लिए क्या-क्या करती है, पढ़ चुके हैं ना। तो अब सरकार को मालूम होना चाहिए कि किसके लिए क्या-क्या करना है और किसके लिए करना है, किसके लिए नहीं करना है और किसके लिए करना है, ये पता करने के लिए वो एक सर्टिफिकेट देता है जिसको क्या बोलते हैं, नागरिकता। और ये नागरिकता बताता है कि आप राजनीतिक समुदाय के पूर्ण या समान सदस्य हैं।
नहीं समझे? जैसे फॉर एग्जांपल समझने की कोशिश करना, अब देखो यहाँ पे दो शब्द आया, एक पूर्ण सदस्य और दूसरा समान सदस्य। नागरिकता आपको क्या बताएगा कि आप एक राजनीतिक समुदाय, राजनीतिक समुदाय मतलब राज्य के पूर्ण सदस्य भी हैं और समान सदस्य भी हैं। पूर्ण सदस्य हैं इसका मतलब कि वहाँ की सरकार का और वहाँ के संसाधन का यूज करने का अधिकार आपके पास है। जैसे आप gurukul के सदस्य हैं तो आपके, आप gurukul के संसाधन का यूज कर सकते हैं, लेकिन बाहरी व्यक्ति यहाँ के संसाधन का यूज नहीं कर सकता। और यहाँ के संसाधन का यूज करने के लिए आपको यहाँ का पूर्ण सदस्य होना चाहिए। अरे बोलो सही है, सही है ना? तो यही सारी, सारे कॉन्सेप्ट जो है आपके देश पे भी लागू होते हैं। यदि आपको देश के संसाधन का लाभ उठाना है और यदि सरकार की नीतियों का लाभ उठाना है तो आपको इस देश का पूर्ण सदस्य होना पड़ेगा। अब देखो अभी वर्तमान में रोहिंग्या शब्द मैंने बताया था, रोहिंग्या लोग ना तो भारत के पूर्ण सदस्य हैं, ना तो म्यांमार के पूर्ण सदस्य हैं और ना ही बांग्लादेश के पूर्ण सदस्य हैं। तो क्या इनकी आवश्यकता पूरी हो रही है? नहीं हो रही है। यानी कि हमको नागरिकता की वैल्यू कब समझ में आएगी? जब हम यहाँ पर जब हम रोहिंग्या को देख रहे हैं तब हमको समझ में आ रहा है कि वास्तव में नागरिकता की वैल्यू है। उनकी कोई आवश्यकता नहीं पूरी हो रही है, लेकिन हमारी सारी आवश्यकता पूरी हो रही है क्योंकि हम किसी राजनीतिक क्षेत्र यानी राज्य के पूर्ण सदस्य हैं। इसीलिए लोग ये डिमांड करते हैं, यानी लोग ये मांग करते हैं अपने सरकार से या किसी भी देश से कि हमको उस स्थान का, उस विशेष क्षेत्र का, उस राजनीतिक समुदाय का पूर्ण सदस्यता मिलनी चाहिए ताकि हमारी बेसिक आवश्यकताएँ पूरी हो सके, ताकि हम पर्यावरणीय संसाधन का, उस भूभाग के पर्यावरणीय संसाधन का यूज कर सकें। अब अमेरिका के लोग हमारे संसाधन का यूज नहीं कर सकते, कर सकते हैं? और हम अमेरिका के यूरेनियम का यूज कर सकते हैं? नहीं कर सकते। इस संसाधन का यूज वही करेगा जो अमेरिका का पूर्ण सदस्य हो, और भारत के संसाधन का यूज वही करेगा जो भारत का पूर्ण सदस्य हो। तो जब हमने पूर्ण सदस्यता दे दी और नागरिकता परिभाषित हो गई तो समान सदस्यता देने की क्या जरूरत है? लेकिन हमने वर्ड क्या यूज किया? पूर्ण सदस्यता एवं समान सदस्यता ही परिभाषित करता है। यदि आप किसी राजनीतिक समुदाय में हो, आपको पूर्ण सदस्यता और समान सदस्यता मिली है, तभी आप उस देश के नागरिक हो।
सही है ना? तो पूर्ण सदस्यता समझ में आया? पूर्ण सदस्यता का अर्थात होता, मतलब होता है कि आप वहाँ के सरकार की नीतियों का और वहाँ के संसाधन का लाभ उठा सकते हो और आने वाले भविष्य में आप ही उस संसाधन के रक्षक हो। जैसे आज सरकार रक्षा कर रही है, वो भी इसी इसी राजनीतिक समुदाय का सदस्य है। कल कोई और यहाँ से चुन के जाएगा, वो रक्षा करेगा और हम लोग भी अपने क्षेत्र के संसाधन का रक्षा करते हैं क्योंकि हम लोग यहाँ के पूर्ण सदस्य हैं। और जब आप पूर्ण सदस्य रोहिंग्या को हम लेंगे तब हमको समझ में आएगा कि हमको वास्तव में पूर्ण सदस्यता किसी भी भूभाग का या राजनीतिक समुदाय का पूर्ण सदस्यता हमको चाहिए यदि हमारा संपूर्ण विकास या अभी सभी योजनाओं का लाभ लेना है तो। अब समान सदस्यता पे आओ। एक घटना आपको याद होगी, अठारह सौ तिरानवे में महात्मा गांधी कहाँ गए थे? अठारह सौ तिरानवे में हम किसकी बात करेंगे यहाँ पे? समान सदस्यता की ना। तो इसको समझने के लिए समझना, अठारह सौ तिरानवे में महात्मा गांधी गए थे दक्षिण अफ्रीका गए थे, और दक्षिण अफ्रीका में जो लोग थे वो दो समूहों में बटे हुए थे, श्वेत और अश्वेत, काले और गोरे थे ना। श्वेत वे लोग थे जो अंग्रेज थे, सही है ना, अंग्रेज लोग श्वेत थे, और दक्षिण अफ्रीका के जो मूल निवासी थे वो क्या थे? अश्वेत, यानी वो काले थे। और इंग्लैंड उस समय शासन कर रही थी किस पे? दक्षिण अफ्रीका पे। तो इंग्लैंड भी दक्षिण अफ्रीका में रह रही है, सही है ना, इंग्लैंड के लोग भी दक्षिण अफ्रीका में हैं और दक्षिण अफ्रीका के लोग भी वहीं पे हैं, यानी एक राजनीतिक समुदाय में ये दोनों लोग हैं, सही है ना। लेकिन यहाँ पे इंग्लैंड के पास भी नागरिकता है दक्षिण अफ्रीका की, क्योंकि वहाँ पे तो वो शासन कर रही है और वहाँ के लोगों के पास भी है। लेकिन इंग्लैंड यहाँ पे काले लोगों से या अश्वेत लोगों से हमेशा भेदभाव करती थी। श्वेत लोग अपने आप को श्रेष्ठ समझते थे और अश्वेत लोगों के साथ वो भेदभाव करते थे। यानी एक राजनीतिक समुदाय के पूर्ण सदस्य तो थे, लेकिन वो समान नहीं थे। संसाधन का पूरा यूज कौन कर रहा था? श्वेत लोग, और अश्वेत लोगों को इसका कोई लाभ नहीं मिल रहा था। इसलिए जरूरी है कि यहाँ पे अब जरूरी हो गया कि हम किसी देश के पूर्ण सदस्य तो हैं, लेकिन साथ ही साथ हमको वहाँ पे समानता भी चाहिए कि जितना संसाधन आप यूज कर सकते हो उतना ही संसाधन हम भी यूज कर सके। यहाँ के जल का यूज मुकेश अंबानी भी कर सकते हैं और यहाँ के जल का यूज हम भी कर सकते हैं, समझ रहे हो? यहाँ के जंगल का यूज वो भी कर सकते हैं, यहाँ के जंगल का यूज हम भी कर सकते हैं।
लेकिन यदि यही भेदभाव रहता, अमीर लोग यूज करते, गरीब लोग नहीं यूज करते, तो नागरिक होते हुए भी हमारा पूर्ण विकास नहीं होता। इसलिए जब हम नागरिकता के को परिभाषित करते हैं तो हम क्या बोलते हैं कि किसी राजनीतिक समुदाय के पूर्ण एवं समान सदस्यता ही क्या कहलाती है? नागरिकता। और ये पूर्ण और समान सदस्यता किसको दी जाएगी? वहाँ के उस भूभाग पे रहने वाले लोगों को। समझ गए? तो ये क्या है? नागरिकता है। अब ये देखो कि इस नागरिकता की ज़रूरत क्या है, क्या ज़रूरत है कि हम इसको इतना पढ़ रहे हैं, क्यों ज़रूरत है? बिना नागरिकता के हम अमेरिका में जाके नहीं रह सकते क्या? अरे वीज़ा पासपोर्ट बनवा लेंगे,
रह सकते हैं लेकिन हम वहाँ का जो नागरिकों को लाभ मिलता है सरकार द्वारा वो नहीं उठा पाएँगे।
हमेशा के लिए नहीं रह सकते हैं।
रह सकते हैं वहाँ पे हम, लेकिन वहाँ का रास, वहाँ पे राष्ट्रपति का चुनाव हम लड़ सकते हैं?
नहीं।
नहीं लड़ सकते, नहीं लड़ सकते ना। वहाँ पे कुछ, वहाँ के मूल अधिकार का लाभ हम ले सकते हैं जो वहाँ के नागरिकों को है? नहीं ले सकते। या भारत का ही ले लो,
इधर थोड़ा
पॉज करो।
बीच में देखिए।
मैंने यहाँ पे एक शब्द बोला था कि पूर्ण सदस्य जो होंगे वो भारत के संसाधन का पूर्ण रूप से लाभ ले सकेंगे। बृहस्पति बात मत करो, समझ गए? पूर्ण रूप से भारत के सदस्य जो होंगे वो यहाँ के संसाधन का लाभ लेंगे। अब मान लो कि हमारे पास जो संसाधन है वो तो सीमित है ना, कि असीमित है?
सीमित।
सीमित है। और सीमित संसाधन है और वैसे ही हमारी जनसंख्या कितनी हो चुकी है?
एक सौ छत्तीस करोड़।
136 करोड़। किसी भी देश की ले लो, किसी भी देश की नागरिकता की, यदि हम यहाँ पे भारतीय नागरिकता नहीं लिखे हैं, यहाँ पे हम केवल क्या लिखे हैं? नागरिकता। तो नागरिकता क्या होती है? राजनीतिक समुदाय में पूर्ण या समान सदस्यता रखने वाले को क्या बोलेंगे? वहाँ का नागरिक। सही है? तो या इसी के आधार पे हम पहचानते हैं कि कोई व्यक्ति जर्मन नागरिक है या जर्मन है या भारतीय है या ब्रिटिश है या अमेरिकन है, वो हम इसी के आधार पे परिभाषित करते हैं। और जो जिस देश का नागरिक है वहाँ के संसाधन का प्रॉपर वे में यूज कर सकता है, वहाँ के संसाधन का यूज करके अपना विकास कर सकता है। अब बात आती है संसाधन की, तो संसाधन सीमित होते हैं। और संसाधन क्या होते हैं? वो हर एक चीज़, वो हर एक वस्तु जो हमारी आवश्यकता की पूर्ति करे वो क्या है? संसाधन। और संसाधन सीमित होते हैं, सही है ना? संसाधन सीमित होते हैं और यदि आपकी जनसंख्या लगातार बढ़ती जा रही है, अरे रहने दो भाई, तुम लोग पढ़ लो, रहने दो। अरे मेरे से ज़्यादा टेंशन तो लोग को है, पढ़ने का टेंशन नहीं है, वीडियो का टेंशन है। मतलब क्या?
मैम आ जाए।
हाँ आ जाइए। तो संसाधन सीमित है हमारे पास, यदि आपकी जनसंख्या लगातार बढ़ती गई तो क्या सबकी आवश्यकता की पूरी हो जाएगी?
No ma'am.
क्या सबकी आवश्यकता की पूर्ति हो सकती है? नहीं हो सकती ना, नहीं हो सकती। तो पहली चीज कि हमको अपनी जनसंख्या पे क्या करना चाहिए?
Control.
नियंत्रण करना चाहिए। क्या करना चाहिए? नियंत्रण करना चाहिए। अब जनसंख्या नियंत्रण एक तो हम कर सकते हैं कि कुछ विशेष लोगों को ही नागरिक बनाएँ और उनके अंदर जो रिप्रोडक्टिव क्षमता है उसको कंट्रोल करने के लिए नियम बना ले, जनसंख्या नियंत्रण, समझ गए। दूसरा हमने अब देखो यहाँ के जो लोग हैं 136 करोड़ ऑलरेडी है और हमारे यहाँ संसाधन की कमी ऑलरेडी है, इनके आवश्यकता की पूर्ति नहीं हो पा रही है और बाहर से जो लोग आएँगे, जैसे मान लो रोहिंग्या, रोहिंग्या आ गए आसाम में, कहाँ आ गए? असम में। तो जब ये असम में आए तो असम के लोगों के पास पहले से ही संसाधन सीमित है, संसाधन की कमी है, आवश्यकता नहीं पूरी हो रही है, और ऊपर से ये लोग आ गए तो संसाधन की और ज़्यादा कमी हो जाएगी। इसलिए इस क्षेत्र में रहने वाले लोगों ने इनका क्या कर दिया? विरोध कर दिया, कर दिया। वैसे ही हमारे देश में, और ये विरोध, विरोध स्पेशली कहाँ के लिए था? असम के लिए। लेकिन जैसे ही एनआरसी आया तो एनआरसी में क्या था कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के जो माइनॉरिटी है वो इंडिया में आ सकते हैं और इंडिया का सिटीजनशिप ले सकते हैं। तो वो भारत के कहीं भी किसी भी भौगोलिक क्षेत्र में आके वहाँ पे निवास कर सकते हैं। जब किसी भी भौगोलिक क्षेत्र में आओगे आप तो जिस क्षेत्र में रहोगे वहाँ पे संसाधन की कमी हो पहले से ही है, यानी यहाँ के स्थानीय लोगों की आवश्यकता पूरी नहीं हो रही है तो बाहरी लोगों की आवश्यकता कैसे पूरी होगी? तो सरकार की जिम्मेदारी पहले क्या है कि जो पहले से यहाँ के नागरिक हैं उनकी आवश्यकता पूरी की जाए, उसके बाद तब जाके बाहरी लोगों की आवश्यकता पूरी की जाए। तो स्थानीय लोगों को यही खतरा रहता है कि यदि कोई बाहर से आएगा तो यहाँ पे संसाधन की कमी हो जाएगी। इसलिए जब ये विरोध चलता है तो पूरे देश में चलता है, इसलिए एनआरसी का विरोध पूरे देश में चल रहा था,
उत्तर
उत्तर प्रदेश में भी चल रहा था, केरल में भी चल रहा था, महाराष्ट्र में भी चल रहा था, कर्नाटक में भी चल रहा था, राजस्थान में भी चल रहा था, असम में भी चल रहा था, हर एक जगह चल रहा था
जो भारत का पार्ट है।
जो भारत का पार्ट है, क्योंकि ये लोग आएँगे तो संसाधन की कमी होगी, समझ गए। तो हमने ए, अभी आ, एक चीज़ मैंने फोकस किया कि जो पूर्ण सदस्य होगा उसको सरकार की नीति का फायदा मिलेगा, सरकार जो योजना बनाएगी उसके लिए बनाएगी।
Yes ma'am.
इसका मतलब कि नागरिकता के द्वारा किसी भी नागरिक और सरकार के बीच का संबंध बताया जा सकता है।
सही है ना? नागरिकता के द्वारा किसी भी सरकार और वहाँ के लोगों के बीच का संबंध बताया जा सकता है। जैसे भारत का क्षेत्र है, यहाँ पे रहने वाले लोगों का यदि हम लोगों का संबंध किससे हो गया? मोदी जी से। और मोदी जी की योजना का लाभ हम लोग ले रहे हैं। उन्होंने एक नई योजना ला दी, अटल भूजल योजना। अब इस योजना का लाभ हम लोगों को मिलेगा। प्रधानमंत्री किसान योजना, यहाँ पे भारत में जो किसान है उनको ये लाभ मिलेगा। मिलेगा कि नहीं मिलेगा? तो यहाँ तो पे ये क्या दिखा रहा है कि नागरिक और सरकार एक दूसरे से संबंधित है, यही दिखा रहा है ना। यहाँ पे जो भी चीज़ हम बात कर रहे हैं वो किसके लिए कर रहे हैं कि नागरिक और सरकार दोनों क्या है, एक दूसरे से संबंधित है। लेकिन बात यहीं तक खत्म नहीं होती है, बात ये भी दिखाई देता है कि नागरिक और सरकार संबंधित तो है ही, और नागरिक और नागरिक भी संबंधित हैं। नहीं समझे? जैसे सम, जैसे समझो इस क्षेत्र में यहीं पे बात करते हैं, gurukul की ही बात करते हैं, oins gurukul में इतने लोग हैं, ये सब के सब लोग कहाँ के नागरिक हैं?
Yes ma'am.
भारत के।
भारत के।
कहाँ के नागरिक हैं?
भारत के।
सरकार की सारी योजनाओं का लाभ मिलेगा, सही है ना?
Yes ma'am.
तो यहाँ पे हम लोगों का संबंध किससे हो गया? सरकार से।
सरकार से।
सरकार से हमारा संबंध फिक्स हो गया। अब हम बात करते हैं व्यक्ति से व्यक्ति का संबंध। तो व्यक्ति से व्यक्ति का संबंध आएगा तो आप भी भारत के नागरिक हो, हम भी भारत के नागरिक हैं। बृहस्पति भी है, स्वागतम भी है, शिवम भी है, सब लोग कहाँ के हैं? भारत के नागरिक हैं। नागरिक होने के नाते हम लोग एक ही भूभाग के नागरिक हैं, तो हमारा संबंध भी एक दूसरे से हो गया, हो गया। और यहाँ पे हमारा दायित्व है कि हमारा भी विकास हो और हमारे साथ जो इस क्षेत्र में रह रहा है उसका भी विकास हो। इसी उद्देश्य से मैं पढ़ा रही हूँ ना। इस भूभाग का विकास करना, इस भूभाग में रहने वाले लोगों का विकास करना, इस भूभाग के संसाधन का संरक्षण करना किसकी जिम्मेदारी? यहाँ के नागरिकों की। अब कोई विदेशी आके थोड़ी पढ़ाएगा, कोई विदेशी यहाँ का, यहाँ पे भारत का विकास करना चाहेगा? लेकिन यहाँ के लोग, यहाँ के लोगों का ये दायित्व तो है कि ये लोग इस क्षेत्र में रहने वाले लोगों का विकास करें और इस क्षेत्र के संसाधन का सही यूज करें और इस क्षेत्र के पर्यावरण को संतुलित बनाए रखें। तो एक नागरिक होने के तौर पे हमारे कुछ अधिकार भी है और हमारे कुछ कर्तव्य भी है। अधिकार क्या है? हम राष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकते हैं, हम संसाधन का यूज कर सकते हैं, हम प्रधानमंत्री का चुनाव लड़ सकते हैं, हम सांसद के लिए चुनाव लड़ सकते हैं, हम विधायक के लिए चुनाव लड़ सकते हैं, हम सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश बन सकते हैं। और कर्तव्य के तौर पे, कर्तव्य के तौर पे कि हमारा इस देश के, के भूभाग में जितने भी संसाधन है उसका संरक्षण करना हमारा कर्तव्य है। यहाँ अपना भी विकास करना और साथ ही साथ अपने साथ जुड़े हुए इस क्षेत्र के लोगों का भी विकास करना, अपने भी गरिमा को बनाए रखना और सामने वाले के भी गरिमा को बनाए रखना।
समझ रहे हो? और ये जो भावना हमारे अंदर अंदर आती है वो किसके अंतर्गत आती है? नागरिकता। और यदि मान लो कोई विदेशी आ गया तो जिस जिस भावना से आप इन लोगों के साथ जुड़े हो, आप उस भावना से उसके साथ नहीं जुड़ोगे। यदि हम उस भावना से जुड़ते हैं तो क्या हम एनआरसी का विरोध करते? नहीं करते ना। तो नागरिकता किसी भी क्षेत्र में रहने वाले लोगों का सरकार से और लोगों का लोगों से संबंध स्थापित करता है। अरे बोलो सही है?
सही है।
सही है ना? तो नागरिकता को यदि हम परिभाषित करें तो ये केवल सीमित वर्ड में समझने की कोशिश करोगे इसको तो केवल ये लगेगा कि हम भारत के क्या हैं, नागरिक हैं। लेकिन अब यदि इनको ब्रॉड लेवल पे समझने की कोशिश करें तो ये बहुत कुछ डिसाइड करता है। इसीलिए लोग क्या करते हैं, अलग-अलग क्षेत्र में नागरिकता के लिए मांग करते हैं। जैसे यदि इसका कोई लाभ नहीं होता तो क्या रोहिंग्या लोग नागरिकता के लिए मांग करते? कोई मतलब रहता नहीं रहता तो करते? कहीं भी जाके रहो, किसी भी सरकार का लाभ लो। लेकिन वास्तव में वो उनका न तो म्यांमार में कोई ठिकाना है, ना ही बांग्लादेश में कोई ठिकाना है, ना ही भारत में कोई ठिकाना है। और यहाँ पे कोई ठिकाना नहीं है तो कोई लाभ भी नहीं मिल रहा है। वो शिक्षा से वंचित है, वो रोटी कपड़ा मकान से वंचित है, वो किसी भी प्रकार के राजनीतिक अधिकार से वंचित है, ना ही किसी देश की सरकार को चला सकते हैं। वास्तव में इनका कोई भी यानी किसी भी प्रकार का अधिकार परिभाषित नहीं है। इसलिए किसी भी व्यक्ति को सबसे ज़्यादा किसी क्षेत्र में रहने के लिए किसकी जरूरत पड़ती है? नागरिकता की। और किसी भी देश का, किसी भी देश का, का अस्तित्व किससे बनता है? वहाँ के रहने वाले नागरिक से। समझ गए? और उस नागरिक को परिभाषित करने के लिए सरकार, सरकार क्या देती है? नागरिकता। क्या देती है? ये केवल था कि नागरिकता क्या है।